जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप? I hope कि आप बहुत अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई भाई काफ़ी अच्छी तरीके से चल रही होगी। जैसे कि आप सभी को पता है आपकी भाई जीडी कांस्टेबल की वैकेंसी यहाँ पे आ गई है। उनचालीस हज़ार के आसपास आपके पता है, जो कि भाई बहुत बड़े यहाँ पे नंबर है। अगर आपने तैयारी बहुत सही तरीके से की, अगर आपने प्रॉपरली सही सीक्वेंस में अगर चीज़ों को कवर किया तो आप आराम से यहाँ पे एक सीट पक्की कर सकते हो। तो उसी के रिगार्डिंग भाई ये पूरी की पूरी वीडियो रहने वाली है। आप अगर तैयारी स्टार्ट कर रहे हैं जीडी कांस्टेबल की तो इस वीडियो को प्रॉपरली आप देख लेना। यहाँ पे आपके सभी डाउट मैंने क्लियर किया है। आपको अपना हाई स्कोर किस तरीके से करना है, कैसे आप जीडी कांस्टेबल में एक परफेक्ट स्ट्रेटजी से आप बहुत अच्छे यहाँ पे स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया भाई जीडी का एग्जाम कोई बहुत बड़ा यहाँ पे एग्जाम नहीं, मैंने भाई यहाँ पे दो बार इस एग्जाम को क्लियर किया है। प्रॉपरली आपको बताऊंगा कि आप कैसे रिटन एग्जाम में काफ़ी अच्छा स्कोर कर सकते हैं। आपको फिजिकल की तैयारी यहाँ पे खुद से करनी पड़ेगी। मैं आपके साथ रिटन एग्जाम तक भाई खड़ा हूँ, प्रॉपरली आपको पूरा गाइडेंस करूंगा। आप यहाँ पे मैथ, रीजनिंग, जीके, साइंस में काफ़ी अच्छा स्कोर करके जीडी में यहाँ पे फाइनल सिलेक्शन यहाँ पे ले सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सपोर्ट करिएगा। साथ ही दोस्तों ये सभी ग्रुप्स को आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको काफ़ी सारी अपडेट मिल जाती है। इंस्टाग्राम आपको मेरा मिल जाएगा रेलवे एग्जाम 0.2 के नाम से, आपको टेलीग्राम मिल जाएगा अपना स्टडी पॉइंट ब्लॉग के नाम से, आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा रेलवे एग्जाम 0.2 के नाम से, ठीक है। और बहुत जल्दी मैं SSC GD एस्पिरेंट के लिए बेहतरीन एक ग्रुप बनाने वाला हूँ, जहाँ पर हम प्रॉपरली भाई गाइडेंस के थ्रू काफ़ी अच्छी यहाँ पे तैयारी करेंगे। उसकी अपडेट आपको, आपको मैं आगे दे दूंगा। तो दोस्तों यहाँ पे समझिएगा, जो सभी डाउट मैंने जो लिया है भाई, ये हर एक एस्पिरेंट के मन में यहाँ पे आया हुआ। अगर आपने इन इन डाउट को और आपने अभी क्लियर कर लिया तो कहीं ना कहीं आप एग्जाम के पहले काफ़ी अच्छी यहाँ पे तैयारी कर लोगे। जैसे कि आप सभी को पता है आपका जो एग्जाम है जीडी का जनवरी फरवरी में आपका पूरे चांस है जनवरी आप मान के चल सकते हो कि आपको जनवरी के पहले काफ़ी अच्छी आपको तैयारी करना पड़ेगा। दिसंबर लास्ट तक आपको भाई अच्छे से यहाँ पे प्रिपेयर होकर तैयार होना पड़ेगा कि बस आपको एग्जाम जस्ट देने जाना है, ऐसा आपको मान के रखना पड़ेगा। एक जनवरी के पहले आपकी तैयारी यहाँ पे कंप्लीट हो जाना चाहिए। फिर आपकी जो पेपर है चाहे फिर वो जनवरी में हो, फरवरी में हो, मार्च में हो, जब भी हो उससे फर्क नहीं पड़ता। आपको जनवरी के पहले पूरा प्रिपेयर होना पड़ेगा। और पहले भाई तीन चार सालों का यहाँ पे इतिहास रहा है, एग्जाम जो है इसके जीडी कांस्टेबल के जनवरी फरवरी के आसपास आपके यहाँ पे हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे समझिएगा, सबसे पहले आपको बता दूं कि आपका जो Exam Pattern में हर वैकेंसी के पहले, हर एग्जाम के पहले आपको प्रॉपरली बताता हूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करना स्टार्ट करें तो पहले उस एग्जाम का पैटर्न समझें, उस एग्जाम को समझें, ठीक है, जहां से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एग्जाम का syllabus समझें, एग्जाम का पैटर्न समझें, क्योंकि भाई पढ़ना अकेला इंपॉर्टेंट नहीं है, एग्जाम में क्या आता है ये पढ़ना इंपॉर्टेंट है, उसी कारण आपका यहाँ पे एग्जाम क्लियर होगा। तो यहाँ पे पहले समझिएगा जो आपका एग्जाम syllabus रहने वाला है, आपको यहाँ पे जीडी में आपके यहाँ पे मैथ्स आनी है, ये चीज़ आपको पता होगी, जस्ट आपको मैं रिवाइंड करवा रहा हूँ। आपके यहाँ पे रीजनिंग आनी है, ठीक है, रीजनिंग आनी है, आपका यहाँ पे हिंदी या इंग्लिश आप कोई एक यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। आपका यहाँ पे जीके आना है, इसमें आपके लगभग चार पाँच सब्जेक्ट आपके होते हैं, हिस्ट्री, पॉलिटिक्स, ज्योग्राफी वगैरह। तो ये आपका पूरा का पूरा syllabus रहने वाला है। आपके यहाँ पे टोटल अस्सी क्वेश्चन आएंगे, एक क्वेश्चन आपका दो नंबर का रहेगा, आपको टोटल साठ मिनट यहाँ पे पेपर को सॉल्व करने में मिलने वाला है। जीरो पॉइंट टू फाइव के यहाँ पे आपकी माइनस मार्किंग रहने वाली है। ये आपका पूरा पूरा Exam Pattern है और आपको पूरा यहाँ पे साठ मिनट मिलेगा पूरा का पूरा पेपर को सॉल्व करना, मतलब एक घंटे में आपको अस्सी क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व करने हैं जो आप आसानी से सॉल्व कर सकते हो। मैं आपको प्रॉपर पूरी गाइडेंस करूंगा, पूरा स्टडी आपको बताऊंगा कि पेपर को अटेम्प्ट कैसे करना है, और मैं आपको भाई प्रॉपरली बताऊंगा कि आपको एग्जाम तक, एग्जाम के पहले प्रॉपरली क्या करना है क्या नहीं करना, आपको एग्जाम में काफ़ी अच्छा स्कोर कैसे करना है। ये आपका पूरा का पूरा Exam Pattern रहने वाला है, ठीक है।
उसके बाद दोस्तों Exam Pattern मैंने आपको बता दिया, जो कि आपको पता होगा, जिसमें आपको रिवाइंड यहाँ पे करवाया है। उसके बाद सबसे मेन आपका ये पॉइंट है, आपको हाई स्कोर कैसे करना है, हाई स्कोर आपको यहाँ पे कैसे करना है, हाई स्कोरिंग आपके यहाँ पे सब्जेक्ट कौन से रहने वाले हैं, हाई स्कोरिंग सब्जेक्ट कौन सा है। सबसे पहले आपका मैथ्स है, जो कि आपको पूरे में से पूरे नंबर दिला सकता है। बहुत ईजी तरीके से आप यहाँ पे नंबर ला सकते हो, बस आपको एक सही गाइडेंस में, सही स्ट्रेटजी में आपको यहाँ पे अपनी मेहनत को बरकरार रखना पड़ेगा। फिर यहाँ पे आप रीजनिंग में नंबर ला सकते हैं, रीजनिंग में आप काफ़ी अच्छे यहाँ पे पूरे में से पूरे नंबर ला सकते हैं। हिंदी में आप अच्छे बहुत नंबर यहाँ पे ला सकते हैं, हिंदी या इंग्लिश आपकी जो भी यहाँ पे हिंदी या इंग्लिश आपकी जो भी यहाँ पे अच्छी है आप उसमें नंबर ला सकते हैं। यहाँ पे इन दोनों में से आपको कोई एक ही यहाँ पे अटैम्प्ट करना रहता है। जीके में दोस्तों आप जितना भी पढ़ लो, आपके अगर पूरे में से पूरे नंबर आए, मतलब बहुत बड़ी बात है पूरे में से पूरे नंबर लाना, पर आप यहाँ पे आराम में आराम से 10 से 15 नंबर के बीच आप आराम आराम से यहाँ पे ले सकते हो और यहीं से आपकी मेरिट में आपका नंबर नाम आपका आ जाएगा। अगर आपने सही प्रॉपर स्टडी से अगर आपने तैयारी किया, 20 में से 20 आप यहाँ ला सकते हो, 20 में से 20 मतलब यहाँ पे जो आपके 60 क्वेश्चन, मतलब आपके यहाँ पे जो 60 नंबर हैं, आपके जो 60 क्वेश्चन आपके आने वाले भाई, यहाँ से आप मतलब 120, आपके 120 में से आप 120 नंबर सिर्फ इन्हीं में से ला सकते हो और आपके जो आगे के नंबर रहेंगे आपके जीके यहाँ पे डिसाइड करने वाले हैं। तो ये आपका पूरा पूरा यहाँ पे स्कोरिंग सब्जेक्ट मैं आपको प्रॉपर बताऊंगा कि आपको मैथ्स में कौन से टॉपिक पढ़ने हैं, पहले कौन से टॉपिक पढ़ने हैं, आपको रीजनिंग में कौन से टॉपिक पढ़ने हैं, हिंदी में कौन से पढ़ने हैं, इंग्लिश में कौन से पढ़ने हैं, जीके के परफेक्ट स्टडी आपके साथ शेयर करूंगा और वही टॉपिक आपको बताऊंगा जो आपके एग्जाम में आए हैं। क्योंकि दोस्तों सीन ऐसा है, सिंपल सा आपको बता रहा हूँ, आपके एसएससी स्पेशल में आपके प्रीवियस ईयर से लगभग 75 से 80% आपके यहाँ पे क्वेश्चन रिपीट होते हैं, आपका Exam Pattern यहाँ पे रिपीट होता है, आपके सब्जेक्ट यहाँ पे रिपीट होते हैं। तो आपको बस उन्हीं को फोकस करना है स्टार्टिंग में, जल्दी से ऐसा करना है कि अपने syllabus को जल्दी से खत्म कर लेना और उन टॉपिक को पहले कंप्लीट करना जहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनेंगे ही बनेंगे, ठीक है। तो ये था आपका स्कोरिंग सब्जेक्ट, आपको पता होगा भाई, यहाँ से आप पूरे में से पूरे नंबर ला सकते हो। मैं आपको प्रॉपर इसी के थ्रू आपकी मैं प्रॉपर यहाँ पे टारगेट्स को स्टार्ट करूंगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे समझिएगा कि आपको स्टडी अपनी किस तरीके से तैयारी करनी है, तैयारी आपको शुरू कैसे करनी है, पढ़ाई पढ़ने का सही तरीका क्या हो सकता है, क्योंकि भाई पढ़ तो सभी रहे हैं पर आपको अगर एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ना है तो आपको कुछ अलग तरीके से यहाँ पे पढ़ना पड़ेगा। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको पहले ही बोल सकता हूँ, पहले भी आपको मैंने बोला था, पहले अपने syllabus में फोकस करना, syllabus को पहले नोट डाउन कर लेना। आपने जो भी यहाँ पे आपके एग्जाम में आने हैं मैं आपको टॉपिक बताऊंगा, पहले पूरे syllabus को एक बार देख लेना कि भाई मैथ्स में कौन से टॉपिक पूछे जाते हैं, रीजनिंग में क्या आता है, हिंदी में क्या आता है, इंग्लिश में क्या आता है, आपका यहाँ पे जीके में कौन कौन से टॉपिक पूछे जाते हैं। सबसे पहले आपकी प्रायोरिटी होना चाहिए कि आपको जल्दी से यहाँ पे syllabus कंप्लीट करना है। फिर आपको भाई प्रॉपरली आपको रिविजन में यहाँ पे वेटेज आपको बढ़ाना पड़ेगा, रिविजन आपको करना पड़ेगा। स्टार्टिंग में अगर आप आठ घंटे स्टडी को दे रहे हैं तो फिर आप जब revision में आओ तो आप आराम से दो घंटे revision को देना, छः घंटे स्टडी को देना। फिर आप जब प्रैक्टिस में आओगे तो आपको यहाँ पे तीन घंटे देना है, revision में तीन घंटे देना है आपको, यहाँ पे प्रैक्टिस में आपको दो घंटे देना है यहाँ पे स्टडी में। ऐसा आपको यहाँ पे आपका अनुपात आपका ये बना होना चाहिए। स्टार्टिंग से आपको पूरे आठ घंटे देना अपनी स्टडी में। आप पहले जल्दी जल्दी पूरा syllabus को कंप्लीट करोगे, जस्ट रीडिंग रीडिंग मोड आपका यहाँ पे स्टार्टिंग में रहेगा। जब आप revision में आओगे तो यहाँ पे आपका दो घंटे revision का बढ़िया आएगा, फिर आपका यहाँ पे बचेगा आपके पास छः घंटे। फिर छः घंटे आप यहाँ पे नया पढ़ोगे, दो घंटे आप पुराना रिवाइज करोगे। जब आपका revision कंप्लीट हो जाएगा एक बार पूरा, फिर आप यहाँ पे लास्ट में प्रैक्टिस में आओगे तो आप तीन घंटे यहाँ पे revision करोगे, तीन घंटे प्रैक्टिस करोगे, दो घंटे आपको नया पढ़ना है। इसी अनुपात को मैं यहाँ पे फॉलो करने वाला हूँ और इसी अनुपात को मैंने भी फॉलो किया था और यही अनुपात आपको भाई यहाँ पे सिलेक्शन दिलाएगा। पढ़ना अकेला इंपॉर्टेंट नहीं है, प्रैक्टिस करना बहुत इंपॉर्टेंट है, revision करना बहुत इंपॉर्टेंट है। और जीडी का जो एग्जाम है अभी आपका पूरा डिपेंड है आपका प्रैक्टिस में। आप अगर टाइम के पहले अगर आपको एग्जाम क्वालिफाई करना है, आपको अगर सही टाइम में सिक्सटी मिनट में पूरा पूरा पेपर आपको सॉल्व करना है तो आपको स्पीड यहाँ पे मेंटेन करना पड़ेगा। हर एक चीज़ आपको बताऊंगा, बस आप फॉलो करते रहिएगा, ठीक है। तैयारी करने का सबसे बड़ी तरीका यही है, आपको सबसे पहले अपने syllabus में फोकस करना है, ये तीन अनुपात को याद रखना, इसी के थ्रू अपने एग्जाम को आगे बढ़ाना, अपनी तैयारी को आगे बढ़ाना। और मैं आपको टाइम, आप, आपका टाइम शेड्यूल में आपको, और उसके साथ मैं आपका भी टाइम शेड्यूल आपको बना के देता हूँ कि आपको किस तरीके से अपनी तैयारी को आगे बढ़ाना है। दोस्तों आप यहाँ पे समझिए कि आपको यहाँ पे टाइम कितना मिलने वाला है आपके एग्जाम के लिए। आज आपका यहाँ पे सितंबर चल रहा है, मतलब अभी आप सितंबर में हो तो सितंबर आप बोल सकते हो कि यहाँ पे आप पूरे पूरे यहाँ पे पूरा आपका सितंबर अभी बचा हुआ है। अगर आप अभी वीडियो देख रहे हो तो आपके पास यहाँ पे सितंबर पूरा पूरा यहाँ पे बचा हुआ है। सितंबर के बाद आपका यहाँ पे अक्टूबर आएगा, फिर आपका यहाँ पे नवंबर आएगा और फिर आपका यहाँ पे लास्ट में दिसंबर आने वाला है, ठीक है। इसको भाई नोट डाउन कर लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट आपका ये टाइम है। यही टाइम आपका कम है और यही टाइम आपका ज़्यादा भी है, तो भाई आपको इसी के थ्रू अपनी तैयारी को आगे बढ़ाना है। जीडी का एग्जाम भाई काफ़ी अच्छा एग्जाम है, आप अगर सही तैयारी करोगे तो आप आराम से यहाँ पे क्लियर कर लोगे, ठीक है। आपको यहाँ पे सितंबर, अक्टूबर और नवंबर में आपको प्रॉपरली पूरा syllabus में फोकस करना है। तीन महीने में आपका पूरा syllabus भी काफ़ी अच्छी तरीके से आपको कंप्लीट करना है। इसी में आपका रिवीजन भी रहेगा, ठीक है। रिवीजन भी आपका इसी में रहने वाला है। जैसा मैंने आपको बताया कि स्टार्टिंग में आप पूरे पूरे आठ घंटे देना, लगभग दो मंथ आपको प्रॉपरली लगातार भाई साठ दिन तक आठ घंटे आपको देना है, ठीक है। साठ दिन का आपको यहाँ पे पूरे पूरे आठ घंटे देना है लगातार भाई, एक भी दिन मिस मत करना। हर टॉपिक को जो मैं आपको टाइम टेबल बना के दूंगा प्रॉपरली उसी के थ्रू हर दिन आठ घंटे कम से कम बता रहा हूँ। अगर आप इसको बारह कर सकते हैं, चौदह घंटे चौदह घंटे कर सकते हैं, ये आपकी आपकी मर्जी पर कम से कम आपको यहाँ पे आठ घंटे पढ़ना ही पड़ेगा। लोग बाग तो यहाँ पे भाई चौदह चौदह बारह बारह घंटे यहाँ पे पढ़ेंगे, पर आपको कम से कम बता रहा हूँ आठ घंटे अगर आप जॉब वगैरह करते हैं तो भाई कहीं ना कहीं टाइम मैनेज नहीं कर पाना, नहीं टाइम मैनेज कर पाना भाई कहीं ना कहीं पॉसिबल होता नहीं है। तो आपको कम से कम आठ घंटे आपको पढ़ना ही पड़ेगा कि आपके पास यहाँ पे टाइम बिल्कुल बचा बचा हुआ नहीं है। आपको यहाँ पे दो महीने पूरा फोकस करना अपने syllabus में, दो मंथ आपने यहाँ पे पूरा पूरा फोकस कर लिया, ठीक है। उसके बाद जो आपका नवंबर रहेगा इसमें आपको रिविजन भी करना है और आपको इसी में आपको जो नया रहेगा, मतलब यहाँ पे आपका भाई आपका जो टाइम है छः दो में यहाँ पे बढ़िया आएगा। मतलब छः घंटे आप डेली क्या करोगे, स्टडी करोगे, दो घंटे आप प्रॉपरली पूरा एक मंथ तक आप रिवाइज करोगे। नवंबर में आपका यहाँ पे पूरा हंड्रेड परसेंट आपका यहाँ पे syllabus कंप्लीट हो जाएगा। फिर आपके पास लास्ट में बचेगा आपका पूरा का पूरा दिसंबर। दिसंबर के पहले आपको यहाँ पे अपने mock tests में आपको वन थर्टी प्लस आपका स्कोर यहाँ पे देखना ही चाहिए। इतना आपको मैनेज करके चलना है, इतना आपका बढ़ेगा ही बढ़ेगा आगे भाई। पर कम से कम आप इतना भाई, मेरा जो मानना है भाई, कम से कम आपको दिसंबर के पहले वन थर्टी प्लस का आपको स्कोर अपना टारगेट बना के रखना पड़ेगा। वन फोर्टी हो जाए बहुत अच्छी बात है, वन थर्टी फाइव हो जाए बहुत अच्छी बात है, पर वन थर्टी से नीचे नहीं आना चाहिए एग्जाम में। अगर आपका इतना मैनेज हो गया तो भाई आप एग्जाम में वन फोर्टी, वन फोर्टी फाइव भी आप आराम से करके आ सकते हो। यही आपको टारगेट बना के यहाँ पे रखना पड़ेगा। आपका ये हो गया। फिर लास्ट में आपका आएगा दिसंबर। आपको यहाँ पे प्रैक्टिस भी करनी है, आपको यहाँ पे रिवीजन करना है, फिर आपको यहाँ पे आपका यहाँ पे मतलब रीडिंग आप बोल सकते हो। ये आपका अनुपात उल्टा हो जाएगा, ठीक है। फिर आप यहाँ पे क्या करोगे, तीन घंटे सबसे पहले आपने प्रैक्टिस किया सुबह, फिर आपने यहाँ पे देखा कि मेरे मेरे ये टॉपिक गलत हो रहा है, मेरे टॉपिक बन रहा है, ये टॉपिक मेरे गलत हो रहा है, फिर आपने उसको प्रॉपरली आपने एनालिसिस किया, एनालिसिस आपने किया। फिर आप यहाँ पे क्या करोगे, अगले तीन घंटे में आप प्रॉपरली रिवीजन करोगे कि मेरे भाई मैथ्स में ये टॉपिक छूट गया, रीजनिंग में ये टॉपिक छूट गया, मुझसे ये टॉपिक नहीं बन रहा है, क्योंकि भाई पूरा बन पाना कहीं ना कहीं पॉसिबल होता नहीं है। आपके यहाँ पे वीक पोर्शन आपको पहचानना पड़ेगा, स्ट्रॉन्ग पोर्शन आपको पहचानना पड़ेगा, तब जाके आप यहाँ पे स्कोर अच्छा कर पाओगे। फिर आपका ये हो गया, मैं आप बात कर रहा हूँ भाई दिसंबर की।
ठीक है, आपने यहाँ पे तीन घंटे प्रैक्टिस किया, तीन घंटे रिवीजन किया, फिर आपको यहाँ पे लास्ट में दो घंटे आपको अच्छे से रीडिंग करना, जो आपने भाई नया यहाँ पे छूट गया आपसे पढ़ने में, उसको आपको करना है। आपका यहाँ पे दिसंबर कंप्लीट हो जाएगा। आप दिसंबर में भाई आराम से वन थर्टी इस प्रो इस अप्रोच से अगर आपने तैयारी की तो आराम से दिसंबर में आपको वन थर्टी अपना स्कोर आपको देखने को मिल जाएगा। फिर आपके पास यहाँ पे जनवरी बचेगा पूरा का पूरा, क्योंकि जनवरी फरवरी यहाँ पे दिया गया कि जनवरी फेब में आपका यहाँ पे एग्जाम होगा, तो जनवरी आपके पास बोल सकते हो, मतलब आपके पास दिसंबर भी मिल जाएगा, जनवरी मिल जाएगा आपको। दो मंथ में आपकी इतनी अच्छी प्रैक्टिस है कि आपके दिसंबर इकतीस दिसंबर के पहले अगर आपने वन थर्टी स्कोर अगर कर लिया तो भाई पूरा एक जनवरी आपका, मतलब पूरा का पूरा जनवरी आपके पास है। आराम से एक मंथ में आप यहाँ पे आराम से यहाँ पे दस से पंद्रह नंबर आप यहाँ पे प्लस कर पाओगे और आप एग्जाम के पहले वन फोर्टी प्लस आप स्कोर आपका mock test में दिख जाएगा। अगर आपका mock test में भाई वन फोर्टी प्लस अगर आपका स्कोर आ गया दिसंबर के पहले, जनवरी तक भी अगर आपका आ गया तो भाई एग्जाम में आप बहुत अच्छा यहाँ पे स्कोर करके आ पाओगे, ये गारंटी भाई मैं आपको दे रहा हूँ। बस आपको मैं जो स्ट्रेटजी शेयर कर रहा हूँ प्रॉपरली डे वन से, मतलब आज से भी जो बता रहा हूँ आपको, बस उसी तरीके से आपको फॉलो करना है, एक भी दिन मत छोड़ना। मैं आप, मैं आपको बोल रहा हूँ भाई, भलाई आप आठ ही घंटे पढ़ना, मत पढ़ना चौदह घंटे, चौदह घंटे मत पढ़ना, पर आठ घंटे पढ़ना, पर आठ घंटे आपको लगातार तीन चार महीने तक पढ़ना पड़ेगा। काफ़ी अच्छा टाइम है, काफ़ी अच्छा भाई आपके सामने अपॉर्चुनिटी है। इस, इस भाई मौके को बिल्कुल मत जाने जाना। उनचास हज़ार पोस्ट भाई कम, सॉरी उनचालीस हज़ार पोस्ट भाई कम नहीं कहलाती, काफ़ी अच्छी पोस्ट हैं और ये मुझे लगता है भाई बढ़ के आपकी लगभग पचास के आसपास भी जाएंगी जाएंगी, ठीक है, तो बढ़ेंगी ही बढ़ेंगी क्योंकि बहुत कम रहता है भाई स्टार्टिंग में इतनी वैकेंसी है। इसके पहले आपकी ट्वेंटी फाइव के आसपास वैकेंसी आई थी, ठीक है, ट्वेंटी फाइव हज़ार के आसपास जो कि बढ़ी थी आई थोड़ी बहुत आगे, पर जो वैकेंसी भी आराम से आपकी पचास के आसपास होगी ही होगी, आपको मैं बता रहा हूँ। तो अभी से बिल्कुल रगड़ के भाई मेहनत करना, आपको काफ़ी अच्छा आपका एग्जाम यहाँ पे चला जाएगा, ठीक है। I hope कि आपको पूरा समझ में आ गया होगा। ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट ये पार्ट था पूरी की पूरी वीडियो का। अगर आप यहाँ तक भाई टिके हैं तो मतलब आप वाकई में बहुत सीरियस हैं और आप इस बार आपने ठान लिया कि आप एग्जाम को क्वालिफाई करोगे ही करोगे, ठीक है। दोस्तों अब यहाँ पे समझिए कि अपनी जो टारगेट सीरीज है SSC GD कांस्टेबल की, वो कब से यहाँ पे स्टार्ट होने वाली है। दोस्तों मैंने जो प्लान किया यहाँ पे आपके लिए, पिछले चार पाँच सालों के पेपर मैंने पूरे पूरे यहाँ पे देखा, उनमें से आपके जो हार्ड क्वेश्चन थे उनको मैंने अलग किया, जो आपके ईजी क्वेश्चन थे उनको मैंने अलग किया, सबसे ज़्यादा किस टॉपिक से क्वेश्चन आए थे उनको मैंने अलग किया, सबसे कम किस टॉपिक में क्वेश्चन आए थे उनको मैंने अलग किया। सीक्वेंस में मैंने जमाई कि पहले अपन कौन से टॉपिक को कंप्लीट करेंगे, मैथ्स में पहले क्या पढ़ें, रीजनिंग में पहले क्या पढ़ें, साइंस में पहले क्या पढ़ें, जीके में क्या पढ़ें, इस तरीके से प्रॉपर हिंदी में क्या पढ़ें, प्रॉपरली पूरा पूरा आपका मैंने टाइम टाइम टेबल के साथ आपका पूरा टारगेट यहाँ पे मैंने तैयार किया है। थोड़ा सा मुझे टाइम लगा भाई, और थोड़ा सा मैं आपसे बोलता हूँ थोड़ा सा पेशेंस रखें। तैयारी अपन भाई इस तरीके से करेंगे, कम से कम समय में अपन को बहुत, बहुत बेहतरीन यहाँ पे तैयारी करनी होती है। आप सभी को मैं बता दूँ, मैंने इसके पहले भी रेलवे एग्जाम की एक दो सीरीज मैंने यहाँ पे कंप्लीट करवाया है टारगेट सीरीज को, और अभी एक और जीरो टू एडवांस यहाँ पे रेलवे के सभी एग्जाम की टारगेट सीरीज चल रही है, जहाँ पे आपका काफ़ी अच्छा आप सभी का रिस्पॉन्स आ रहा है भाई। और आप लोगों की ही डिमांड थी कि जीडी और एनटीपीसी के लिए एक और सीरीज लाइए, तो जीडी की सीरीज अपन स्टार्ट करने वाले हैं। आपकी ग्यारह तारीख के आसपास ये सीरीज अपन स्टार्ट कर देंगे। इसकी अपडेट आपको मैं पहले ही दे दूंगा, डे वन की वीडियो आपको प्रोवाइड करूंगा, उसमें आपका पूरा प्रोसेस आपको बताऊंगा कि आपको कैसे इसको ज्वाइन करना है, ठीक है। अपना प्राइवेट ग्रुप कौन सा रहेगा, अपना ग्रुप किस तरीके से बनेगा, ठीक है। और आपको मैं क्या क्या स्टडी मटेरियल दूंगा, आपको नोट्स कौन से दूंगा, आपको बुक्स की पीडीएफ कौन सी मिलेगी, आपको क्लासेस कौन सी मिलेगी, पूरी डिटेल आपको डे वन की वीडियो में पहले प्रोवाइड करूंगा। अगर आपको अच्छा लगे, आपको लगे भाई यहाँ पे आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा, आपको वाकई में यहाँ पे तैयारी करने को देखने को मिलेगी, आपकी वाकई में यहाँ पे तैयारी होगी और आपको वाकई में यहाँ पे प्रोग्रेस देखने को मिलेगी, तो ही आप इसको ज्वाइन करना। ज़बरदस्ती बिल्कुल नहीं है, आपको बिल्कुल यहाँ पे झूठी बातें बिल्कुल नहीं करूँगा, जो है साफ आपके सामने बताऊंगा, क्या गलत है क्या सही, सब कुछ आपके सामने बताऊंगा। आपको अगर सही लगेगा तो ही इसको ज्वाइन करना भाई, नहीं तो आप जहां से पढ़ रहे हैं उनके ऊपर पूरा विश्वास करना, क्योंकि हर टीचर अपने आप में बेस्ट होता है, हर पढ़ाने वाला अपने आप में बेस्ट होता है, हर बुक अपने आप में बेस्ट होती है, हर नोट्स अपने आप में बेस्ट होते हैं। अच्छा बुरा भाई अपने अंदर रहता है। अगर आपको अगर आपको भाई चीज़ें अच्छी समझ में आती तो भी बहुत अच्छी बात है, अगर आपको चीज़ें समझ में नहीं आती तो आपको यहाँ पर मेहनत करना पड़ेगा। इसी के रिगार्डिंग अपन यहाँ पे टारगेट इसको स्टार्ट करने वाले ग्यारह सितंबर के आसपास अपन इस सीरीज को स्टार्ट कर देंगे और इसकी अपडेट आपको मैं काफ़ी जल्दी प्रोवाइड कर दूंगा। इस बार सीरीज में काफ़ी कुछ यहाँ पे नया रहने वाला है, बहुत कुछ आपको यहाँ पे नया देखने को मिलेगा जो भाई आपने इसके पहले शायद ही कभी देखा हो, क्योंकि पिछली दो सीरीज दो सीरीज अपनी दो से तीन सीरीज यहाँ पे कंप्लीट होने वाली है। दो ऑलरेडी यहाँ पे कंप्लीट हो गई, एक और यहाँ पे कंप्लीट होने वाली है। इन दो तीन सीरीज में मैंने भाई काफ़ी कुछ नया सीखा है, काफ़ी आप लोगों के भाई काफ़ी सारे यहाँ पे कमेंट भी आए, आप लोगों के काफ़ी अच्छे अच्छे यहाँ पे फीडबैक आए कि ये और नया हो सकता है, तो वो सभी को अपन इस सीरीज़ में यहाँ पे डालेंगे, क्योंकि आप सभी को पता है जो हर एक नई सीरीज़ आई है अपनी हर अपडेट कंटेंट के साथ आपको देखने को मिलने वाली है। अगर आप दोस्तों इस सीरीज़ को ज्वाइन करोगे तो ना तो आपको कोई कोर्स लेने की जरूरत पड़ेगी, ना ही आपको कोई बुक्स लेने की जरूरत पड़ेगी, ना ही आपको यहाँ पे कोई नोट्स लेने की जरूरत पड़ेगी। आप काफ़ी अच्छी तैयारी बेहतरीन तरीके से आप यहाँ पे कर सकते हो। तो उसकी भाई अपडेट आपको मैं काफ़ी जल्दी दे दूंगा, आपको डे वन की वीडियो में पूरी जानकारी प्रोवाइड कर दूंगा। बस आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर से बताना है कि कौन कौन इस सीरीज का वेट कर रहा है और कौन कौन सीरियस है, कौन और कौन कौन भाई डे वन से लेकर लास्ट दिन तक मेरे साथ यहाँ पे लगा रहने वाला है, ठीक है। दोस्तों ये थी आपकी पूरी की पूरी जानकारी। लास्ट में समझ में आता है कि आपको गलती क्या नहीं करनी। सबसे बड़ी गलती आपकी है कि अभी आपको वही प्रैक्टिस सेट मत लगाना, मैं आपसे बार बार बोल रहा हूँ और कितनी बार मैंने आपको बोला प्रैक्टिस सेट बिल्कुल मत लगाना भाई। अभी किसी भी यूट्यूब चैनल में जाके डायरेक्टली प्रैक्टिस सेट मत लगाना। अगर आपने पहले पढ़ लिया है तो बेहतरीन आपके लिए अभी से आप प्रैक्टिस सेट लगा सकते हो। अगर आपका भाई बिल्कुल syllabus भी कंप्लीट नहीं है, आपको मैथ्स नहीं आती, मैथ्स रीजनिंग नहीं आती, हिंदी नहीं आती, जीके नहीं आती, आपका बिल्कुल जीरो है, आप बिल्कुल बेसिक है, आप बिगिनर हैं, आप प्रैक्टिस सेट अभी बिल्कुल मत लगाना। आपको मैं इसका भी सही तरीका मैंने इसके पहले आपको बता दिया, अभी अनुपात जो मैंने आपके करके बताया। पहली प्रायोरिटी आपकी है कि आपको syllabus में जल्दी से फोकस करना है, जल्दी से अपना syllabus कंप्लीट करना भाई, यही आपका सिलेक्शन दिला, दिलाने वाला है। आपको अगर एग्जाम का कॉन्फिडेंस बिल्डअप करना है तो आपको syllabus में यहाँ पे काम करना ही पड़ेगा, ठीक है। गलती ये मत करना, सबसे बड़ी गलती यही रहती है कि आप भाई बहुत सारे यहाँ पे नोट्स इकट्ठे कर लेते हो, बुक्स इकट्ठे कर लेते हो, ठीक है, कोर्स वगैरह ले लेते हो, कंटेंट इकट्ठा कर लेते हो, पर पढ़ते नहीं हो। आपके पास ऑलरेडी यहाँ पे बहुत सारे यहाँ पे कंटेंट हो गई होगा। आपको अपने टॉपिक टॉपिक में आपको फोकस करना है, एग्जाम का मटेरियल में फोकस करना है, एग्जाम में क्वेश्चन कहाँ से आते हैं, एग्जाम ओरिएंटेड तैयारी आपको कैसे करनी है, ये आपको फोकस करना है, ठीक है। तो अभी प्रैक्टिस सेट बिल्कुल मत लगाना, पहले अपने syllabus में फोकस करना, जिसकी मैं आपको प्रॉपर डिटेल आपको आगे प्रोवाइड करूँगा।
सबसे बड़ी गलती तो यही है। बाकी आप भाई समझदार हैं, आप मैं आपको जो भी आपके डाउट आएंगे भाई आप मुझसे ही डायरेक्टली पूछ सकते हैं। आपको दोस्तों इसके रिगार्डिंग जो भी आपके डाउट आ रहे हैं आप मुझे जरूर से कमेंट करके बताइएगा। जो भी आपके डाउट आए मैं वहीं के वहीं उसके प्रॉपरली भाई आंसर देने का पूरा प्रयास करूंगा। और यहाँ पे आप सभी ज्वाइन हो सकते हैं, यहाँ पे आप मुझे पर्सनल मैसेज भी कर सकते हैं, आपको टेलीग्राम वगैरह इंस्टाग्राम वगैरह मिल जाएगा और मेरी पर्सनल आईडी भी आपको देखने को मिल जाएगी सूरज सोनी के नाम से, जहाँ पे आप मुझे डायरेक्टली मैसेज करके कोई भी डाउट यहाँ पे ले सकते हैं। तो कैसी लगी दोस्तों वीडियो और आप में से कौन कौन जीडी कांस्टेबल को टारगेट कर रहा है जरूर से आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, और आप लोग कहाँ से पढ़ रहे हैं ये भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।